Hello my sincere and regular students, regular subscribers. मुझे बहुत खुशी है कि आज मैं फिर से कुछ इंपॉर्टेंट Phrasal verbs लेकर के आपके सामने प्रेजेंट हो रहा हूँ और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। आप देखेंगे तो बड़ा एंजॉय करोगे डेफिनेटली और बहुत कुछ सीखोगे। मैंने बहुत सिंपल तरीके से ये चार Phrasal verbs आप तक पहुँचाने की कोशिश की है, ठीक है। मेरी मेहनत को आप इम्पोर्टेंस दीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। और मैं ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा आप तक अच्छे अच्छे टॉपिक्स पहुंचाने के लिए, ठीक है। तो चलो चलते हैं, Phrasal verbs को समझने की कोशिश करते हैं। ये चार Phrasal verbs मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किए हैं आपको पढ़ाने के लिए, वो है put on, put off, put up with और put out. ये चारों phrasal verbs day to day life में बहुत यूज होते हैं। इनका यूज करने से आपकी लैंग्वेज बहुत अच्छी होगी, इफेक्टिव होगी और इम्प्रेसिव होगी, ठीक है। तो इनको समझने की कोशिश करते हैं, इनका यूज हम लोग समझते हैं। सबसे पहले put on. Put on का मतलब होता है वेयर, मतलब पहनना। I put on my clothes and went out. She has put on his shoes, मतलब उसने अपने जूते पहन लिए हैं। I put on my clothes and went out, मैंने अपने कपड़े पहने और मैं बाहर चला गया। तो put on का मतलब क्या होता है? वेयर, ठीक है। आपको ये यूज करना है और मैं आपसे यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ बार बार कि आप इनका यूज करना है, बार बार यूज करो, ठीक है। अब देखिएगा ये जो दो मैंने फ़ोटोज भी लगाई है आपको अच्छी तरह समझाने के लिए, विजुअल जो एड्स होती है उसकी मैंने हेल्प ली है ताकि मेरे जो टॉपिक्स हैं, मेरे जो कंटेंट्स हैं वो आप तक अप्रोचेबल हो, आप तक आराम से पहुंच सके, ठीक है, आप अच्छी तरह समझ सको। नेक्स्ट है <clears throat> put out. Put out का मतलब होता है extinguish, means douse. The fire fighters are trying to put out the fire. Put out means extinguish मतलब बुझाना, ठीक है, लाइट बुझाना, कैंडल बुझाना, आग बुझाना। यहाँ पर हम लोग क्या यूज करेंगे? Put out. The fire fighters are trying to put out the fire. What is it called when you put out a candle? जब आप कैंडल बुझाते हैं इसको क्या बोलते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं इसको? What is it called when you put out a candle, ठीक है। तो put out का मतलब होता है डाउस या फिर एक्सटिंग्विश मीन्स बुझाना, ठीक है। Next put off. Put off means call off. Call off ये भी Phrasal वर्ब है। कैंसल, पोस्टपोन, इनका मतलब होता है put off, ठीक है। Put off का मतलब कोई चीज़ कैंसिल करना, रद्द करना, ठीक है, स्थगित करना, हम ये भी कह सकते हैं। My boss has put off the meeting until tomorrow. My boss has put off the meeting until tomorrow, मतलब कल तक मेरे बॉस ने मीटिंग को कैंसिल कर दिया है। Put off बहुत यूज होता है, आप इंग्लिश न्यूज़पेपर में देखिएगा इनका बहुत यूज होता है। मैंने कल भी आपको चार Phrasal verbs पढ़ाए थे, उनका भी बहुत यूज होता है। मैं वही टॉपिक्स ले रहा हूँ या फिर वही मैं कंटेंट्स लेता हूँ जो बहुत ज़्यादा यूज होते हैं, ठीक है। चलो, क्योंकि वो इजी है समझने में और याद करने में, ठीक है। नेक्स्ट अब देखते हैं put up with. Put up with का मतलब होता है टॉलरेट, एंड्योर, मतलब सहन करना, ठीक है। I can't put up with your rough behaviour, बहुत बोलते हैं I can't put up with. Put up with का मतलब सहन करना। I can't put up with your rough behaviour, आपका रफ जो बिहेवियर है उसको मैं put up with नहीं कर सकता, मतलब उसको मैं सहन नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, मैंने ये कुछ इस तरह के बनाए हैं जिससे आप आराम से अच्छी तरह समझ सकते हैं। दो जो है यहाँ पर पिक्चर है, ठीक है। Let's go to put out the fire, ठीक है। एक जो है छोटा बच्चा वो कह रहा है देयर इज फायर, उसका जवाब आता है let's go to put out the fire. Okay, वहाँ पर आग लग रही है, चलो हम चलते हैं उसको put out करते हैं, ठीक है। Next, put on clothes we will go to the party. Okay okay, बच्चा, छोटा बच्चा कह रहा है put on clothes we will go to the party, we have a party and let's we join the party, so put on clothes and we will go to the party. Okay, ठीक है। Next, we will put off the match if it rains. अगर बरसात होती है we will put off the match, हमारा जो मैच क्या हो जाएगा, put off हो जाएगा, हम मैच को put off कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। ओके, ठीक है। वो दूसरा बच्चा बोलता है यस। तो क्या इससे आपकी डायलॉग प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है ना। डायलॉग बहुत ज़रूरी है, डायलॉग प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करने के लिए आपको मैं यही सलाह देता हूँ कि आपको डायलॉग्स पढ़ना चाहिए, ठीक है, और डायलॉग्स फॉर्म करना चाहिए। It's not easy to put up with the impolite people. Yes, rightly said. Okay, फिर से रीड करता हूँ। It's not easy to put up with the impolite people. Yes, rightly said. तो मुझे उम्मीद है कि आप ये जो डायलॉग हो रहा है यहाँ पर, इस डायलॉग के थ्रू भी आप इन जो चार Phrasal verbs को मैंने डिस्कस किया है उसको आप अच्छी तरह समझोगे, ठीक है। तो थैंक्स अ लॉट, ऐसे मेरे वीडियो को देखते रहिएगा। और एक ही रिक्वेस्ट है कि आपने अगर अब तक मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe it, like it and share it, ठीक है। Thanks a lot, I will be grateful to you. Thanks a lot.